दोस्तों, अगर आपको हमारे चैनल से जुड़ना है तो नीचे रेड कलर का आपको सब्सक्राइब दिख रहा होगा, इस पर आप लोगों को दबाना है। उसके बाद बेल आएगी, बेल पर भी दबाना है। फिर तीन ऑप्शन दिखेंगे, ऑल वाले ऑप्शन पर दबा लेना है। बस आप चैनल से आप जुड़ गए हैं, अब हर जानकारी आपके पास हमारी पहुंच जाए।
नमस्कार दोस्तों, all India anganwadi news channel की सच्ची खबरों में आप सबका स्वागत है। एक से बढ़कर एक यहां पर आप लोगों के लिए खबरें लेकर के हम सुबह सुबह आ चुके हैं और आप लोगों से उम्मीद है कि पूरा वीडियो देख करके जाओगे। जितनी मेहनत हम आपको खबरें लाने के लिए करते हैं उतनी ही थोड़ी मेहनत आप भी कर लिया करो, टाइम निकाल करके अपने लिए अपनी खबरों को देखने के लिए। अब यहां पर बता दें, मानदेय के संबंध में कुछ भाई बहन ऐसी समस्या लेकर के भी मेरे पास पहुंचते हैं। इसमें बहन का कहना है कि भैया जी हमसे चेक नहीं हो रहा है, हम बहुत परेशान हैं, आप ही मेरा खाता से जो ये चेक कर दीजिए। गुड इवनिंग भैया जी, ऐसे करके शालिनी पाल बहन है, उन्होंने मुझे मैसेज व्हाट्सएप से किया था। दरअसल हम आप सब बहनों से कई बार कह चुके हैं कि हम किसी का अकाउंट नंबर, हम किसी का कुछ भी जो है लेते नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें आने वाले समय में कुछ भी होती है एक्स वाई जेड खराबियां, तो आप उसका जिम्मेदार किसको ठहराओगे? हमको ठहराओगे। बोलोगे इनको दिया था और पता नहीं हमारे खाते से ये हुआ वो हुआ। इसीलिए हम इन कोई भी जो है चक्करों में हम पढ़ते नहीं है। इसीलिए हम साफ सुथरा कहते हैं कि हमने आपको तरीके बता रखे हैं कि आप ऐसे ऐसे चेक करें, और फिर भी आप लोग अगर चेक ना कर पाए तो फिर हम इससे ज्यादा मदद नहीं कर पाएंगे। हम किसी का पर्सनल लेकर के उसका देख करके नहीं बता सकते कि आपके खाते में आया कि नहीं आया। आप देखें और आपकी समझ में ना आए, स्क्रीनशॉट भेजें, हम उसको समझा सकते हैं, लेकिन हम आपका चेक कर करके नहीं बता पाएंगे। हमने काफी लोगों को मना किया है, लगभग सैकड़ों लोगों को मना कर चुके हैं। अभी देखिए बैंक का नाम जैसे यहां पर भरना होता है, ये जब खोलते हैं आप लोग तो एक बार मैं फिर समझा दे रहा हूं। बैंक का नाम इसमें जब आप भरेंगे तो ऑटोमेटिक इसमें सब बैंकों के नाम आ जाएंगे आपसे रिलेटेड। जैसे मान लीजिए आपने इंडियन बैंक भरा तो आपने I N D I N जैसे लिखा, फिर बी ए एन के ऐसे लिखा आपने, वैसे आपके इंडियन बैंक या इंडियन करके और भी जो बैंकें होंगी सब आ जाएंगे। आपकी जो बैंक है उस पर आपको टच कर देना और वो यहां पर अपने आप फिल हो जाएगी, यानी भर जाएगी। उसके अलावा फिर इंटर अकाउंट नंबर बोलता है, तो यहां पर आपको अपना अकाउंट नंबर भरना होता है। फिर नीचे लिखा है इंटर कंफर्म अकाउंट नंबर, मतलब वही अपना अकाउंट नंबर दोबारा डालना होता है कंफर्म करने के लिए कि पक्का हाँ यही है, दोनों सेम सेम। तो अब यहां पर आपको बता दें, ये इस बार यहां पर जो दिखाई दे रहा है ये डबल डबल आपका नजर आ रहा है। ये कुछ खराबियां हैं जिसके कारण डबल डबल हो जाते हैं। इसके अलावा जब ये कैप्चा भरा जाता है, जो नीचे लिखा होता है अलग अलग तरीके से आपके मोबाइल में शो करेगा जब आप चेक करेंगे। और ये देखिए यहां पर रिफ्रेश का ऑप्शन भी होता है। जब आप ऊपर वाला भर लें बैंक का नाम, अकाउंट नंबर, फिर अपने इस कैप्चा को रिफ्रेश कर लें। यहां पर आप इसको दबा लें, ये जो मैं डार्क कर रहा हूं इसको दबा लें, फिर ये वाला आपका बदल जाएगा, जो कैप्चा होगा वो चेंज हो जाएगा, फिर दूसरा आ जाएगा। फिर उसके नीचे आप इसमें देखो वर्ड वगैरह वेरिफिकेशन में आप इसको भर दीजिए, जो यहां पर लिख कर आए वही यहां भरना होता है। उसके बाद सर्च करना होता है, बस सर्च कर दीजिए, बस खुल जाएगा, टेंशन वाली बात नहीं होती। और इतना भी अगर नहीं हो रहा है तो आप परेशान मत होइए, मत करिए। इसके अलावा आपके पास मैं एक और ऑप्शन देता हूं, अगर आपके खाते से एटीएम बना हुआ है, एटीएम की सुविधा है, तो आप जो है गूगल पे वगैरह डाउनलोड कर सकते हो गूगल पे, उस पर अपना आईडी बना लीजिए, वहां से भी आप चेक कर पाओगे बहुत ही आसानी से और एक खाते से दूसरे खाते में पैसे भी भेज पाओगे। इसके अलावा आगे चलते हैं और भी बहुत सी खबरें हैं, आप लोगों को एक से बढ़कर एक मैंने कहा है चीजें दिखाएंगे। ये देखिए आंगनबाड़ी बहन है सुधांशु भैया जी नमस्ते, गीता मौर्य बहन है, देवरिया जिले से है उत्तर प्रदेश में, और इनके यहाँ पर लंबाई मापने वाली मशीन दे दी गई है, लेकिन बहन का कहना है कि वजन नापने के लिए कुछ भी नहीं दिया गया और वजन नापने में उनको बहुत दिक्कतें आ रही हैं। देखो इस ऐसे चीजें दी जा रही हैं, ये इनका लंबाई मापने के लिए जो है मशीन वगैरह दिया गया है। और केंद्र सरकार ने लेटर तो निकाला था पिछले बार जो है मार्च अप्रैल में कि सभी जो है राज्यों में वजन, लंबाई और ऐसे करके चार जो है डिवाइसें आप लोगों को मिलनी चाहिए थी, वजन वाली, लंबाई वाली और भी चीजें थी तो, लेकिन वो दी नहीं गई हैं। काफी जगह जो है थोड़ा थोड़ा करके दिया गया और काफी जगह भ्रष्टाचारी के चलते अधिकारी दबा करके पैसा खा गए हैं। इसके अलावा आगे आप देख लीजिएगा मुरादाबाद में वार्ड बॉय की डेथ हुई है। अभी एक दिन पहले उनको कोरोना का टीका लगा था, एक मामला सामने देखने को आया है और ये मुरादाबाद का है। अमर उजाला ब्यूरो की तरफ से एक खबर भी निकाली गई है, हम कोई फेक खबरें नहीं दिखाते, हम वही दिखाते जो हकीकत में होता है। जिला अस्पताल के वार्ड बॉय को वहां पर दरअसल सीने में दर्द हुआ, सांस लेने में उनको परेशानी हुई, तो ये सब मैटर बाद में हुआ, उनकी डेथ हुई है। अब ऐसा यहां पर देखो कहा यह जा रहा है कि उनके जो लक्षण है वो हार्ट अटैक वाले आ रहे हैं। अब हो सकता है पता नहीं बाद में क्या हुआ, क्योंकि बहुत से हजारों लाखों लोगों ने वैक्सीन लगवाया और किसी के सामने ऐसे मामले आए नहीं है, तो यह भी हो सकता है कि किसी एक व्यक्ति के अंदर पता नहीं क्या समस्या है और क्या कारण हो सकते हैं, तो ये सब बाद में पता चलेगा। और यह भी हो सकता है कि हो सकता है दिक्कतें हो, हम ये नहीं कहते कि सब कुछ जो है जब सब ठीक ही ठाक है, तो ये चीजें हैं, अपना समझ लीजिएगा। हमारा काम है आपको दिखाना और समझाना। बाकी देखिए आगे आप लोगों को मिलते हैं, छियालीस वर्ष के थे महिपाल सिंह और ये सर्जिकल वार्ड वगैरह में इनकी ड्यूटी वगैरह थी और वहीं परिवार के साथ अपना जो है वहीं रहते थे, यही सब चीजें हैं आवास वगैरह में। तो अभी फिलहाल के लिए हम इन चीजों को आगे करते, इसमें हम आपको मेन पॉइंट दिखा देते हैं। जैसे शिवपाल उनके जो पुत्र हैं विशाल जी, महिपाल सिंह के पुत्र, तो इसमें लिखा है जब से कोरोना का वैक्सीन हुआ था तब से पिताजी की तबीयत ज्यादा खराब होने लगी, उनका ऐसा कहना है। सांस फूलने और खांसी की शिकायत होने लगी। आज रविवार सुबह जो है यहां पर इतने दस पॉइंट सॉरी एक सौ एक डिग्री बुखार था। शाम को पिता को लेकर अस्पताल पहुंचे तो वहां कोई सुनवाई करने वाला नहीं था। स्ट्रेचर खुद लेकर के आए और फिर इमरजेंसी में पहुंचाया गया, वहां कोई देखने वाला नहीं था। बहन ने पिता को ऑक्सीजन लगाई, डॉक्टर ने पल्स वगैरह हार्ट बीट वगैरह देखकर बताया कि देर हो गई है। लेकिन एक बात देखो सामने समझने वाली है, दोनों तरफ से आपको ध्यान देना है। हम ये नहीं कहते कि कौन सही बोल रहा है कौन गलत बोल रहा है। ये पक्ष है राकेश कुमार सिंह जी का जो डीएम है, उनका कहना है कि सीएमओ को उनके घर भेजा गया, वे पूरी जांच करेंगे, पोस्टमार्टम के जरिए ही पता चल सकेगा कि डेथ क्यों हुई है और पोस्टमार्टम में पता नहीं चला तो जो है विसरा प्रिजर्व वगैरह कराया जाएगा, ऐसे करके सब लिखा है। कोरोना वैक्सीन तो पूरी जांच पड़ताल के बाद ही पूरे देश में स्वास्थ्यकर्मियों को लगाई गई है। कहीं से भी कोई वगैरह इसके दुष्परिणाम की कोई सूचना नहीं आ रही है। फिर भी इस पूरे मामले में मेडिकल जांच होगी, ऐसा डीएम ने वहां पर आश्वासन दिया और कहा भी है। अब देखिए यहां पर इनका कहना है कि इनकी बहन ने जो है पिता को ऑक्सीजन लगाई, तो हो सकता है बहन भाई डॉक्टर हो और वो जानती हो कैसे क्या लगाना है, वरना आप जानिए कितना भी आप पढ़े लिखे हो या कुछ भी हो, आपके घर में अगर कोई परिजन है ऐसी हालत में तो आप अस्पताल में जाकर के अपने हाथों से ऑक्सीजन नहीं लगा सकते, ऐसा कोई नहीं करता है। आप सिंपली सोच लीजिएगा कौन है जो अपने आप जाएगा और वहां आपके लिए ऑक्सीजन रखी और आपसे कहेंगे आप अपने आप लगा लीजिएगा, तो आप अपने आप लगा लेंगे। हो सकता है भाई डॉक्टर हो वहीं पर तो उन्होंने ये सब किया हो, या जो भी मैटर है हम चाहते हैं कि इसमें जांच हो और जो भी है वो जो भी कार्रवाई होनी चाहिए थी वो होनी चाहिए। अब आगे देखिए यहां पर, यहां पर लिखा है एनआईओएस वगैरह करेगा आंगनबाड़ी सेविकाओं को प्रशिक्षित। अब यहां पर यह मैटर आया है नोएडा से, और यहां पर बता दें कि बच्चों को प्राथमिक शिक्षा देने के लिए आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों को भी प्रशिक्षण प्रदान करने की दिशा में कार्ययोजना वहां पर भी तैयार हो गई है। अब वहां पर भी देखो प्री प्राइमरी की ट्रेनिंग बहुत जल्द शुरू होने नोएडा में जा रही है और नई शिक्षा नीति 2020 के तहत देश में शिक्षा की प्रणाली में कई महत्वपूर्ण बदलाव बताए जा रहे हैं। अब वो तो भैया समय पर ही पता चलेंगे कि क्या वो बदलाव अच्छे हैं या बुरे हैं, क्योंकि बदलाव तो तय है लेकिन बदलाव कैसे हैं वो किस दिशा में सरकार की किन नीतियों के आधार पर हो रहे हैं ये डिपेंड करता है और यही बहुत जरूरी है। आगे देखिए यहां पर एक और मैटर आपको दिखाते हैं। कोरोना ने छीना है रोजगार लोगों का, लाडले जो हैं घर परिवार में उनकी सेहत वगैरह भी डगमगा गई है। अमर उजाला की तरफ से एक ये भी पोस्ट आई थी दोस्तों, तो हमने सोचा ये भी दिखा दें क्योंकि ये मुहिम अमर उजाला की तरफ से जो निकाली जा रही है बहुत ही अच्छी है, हकीकत दिखा रहे हैं वो कि जमीन पर क्या चल रहा है। बुंदेलखंड के हमीरपुर के लोगों की जो है आर्थिक स्थिति बिगड़ने से खान पान पर असर उनका पड़ा है, बच्चे वगैरह भी सब वहां पर कमजोर हुए हैं, ऐसा वहां पर मानना है। इसके अलावा आप लोगों को बताते हैं बाकी उत्तर प्रदेश सरकार का तो आप हाल देख ही रहे हो, यहां पर चना और जो दाल जो घी जो दूध था उसका हाल बेहाल है। तीन तीन महीने बाद भी अभी कुछ मिला नहीं है। तीन महीना पहले कहीं कहीं कुछ थोड़ा बहुत बांट दिया गया, उसके बाद से कहीं कुछ पता पता तक नहीं है। आप सोचिए ऐसे व्यवस्थाएं चल रही हैं। पहले पोषाहार था तो कम से कम पहुंच तो रहा था आंगनबाड़ी के जरिए, लेकिन अब दाल का पैसा भेजा गया समूह की महिलाओं के खातों में और वो पहुंच नहीं पा रहा है। वो समझ रही है हमारा मानदेय आया है। ऐसे चीजें जो है करी जा रही हैं, लापरवाहियों पर लापरवाहियां हैं। आगे देखिए यहां पर एक और मैटर, मोबाइल बदलने की मांग को लेकर सेविकाओं ने किया है प्रदर्शन। यहां पर ये नाथनगर वगैरह पड़ता है, यहां का मामला है। मोबाइल वगैरह देखो खराब है, आंगनबाड़ी बहनें चाहती हैं कि इनको हम जमा करें और या तो हमको सरकार दूसरे मोबाइल दे। इन्हीं चीजों को लेकर के बताया जा रहा प्रखंड क्षेत्र की चौदह पंचायतों की आंगनबाड़ी सेविका बहनें वहां पर धरना प्रदर्शन किया था और वहां मामले में पहुंची थी। अब आप लोगों को बता दें मोबाइल जो है टैब विभाग द्वारा दिया गया था वह पुराना और बेकार हो चुका है, ऐसा बहन का कहना है। और ये मेरे पास मुसरत जहां बहन है उन्होंने ये जानकारी भेजी है, बिहार वगैरह से है। आगे और आपको ले चलते हैं। ये देखिए आंगनबाड़ी के बच्चों को दाल व घी नहीं दे रहे हैं स्वयं सहायता समूह वाले, तो ये एक बड़ा कारण और लापरवाही का, अधिकारियों की भी लापरवाही का, सरकार की भी लापरवाही का देखने को मिलता है कि पिछले तीन महीने से न राशन।
बट रहा है ना कुछ भी बटा हुआ है। अब जो जिम्मेदारियां जहां से थी वो वहां से हो नहीं रही है। बहुत सी बहनें अभी भी उनको जरा सा भी अंदाजा नहीं है कि किसके स्तर से क्या करना है। मैं एक बार फिर कम शब्दों में आपको बता दूं, आज मेरे पास एक बहन आई, उन्होंने मैसेज किया, उनसे यही लगा कि इनको अभी कुछ भी आता जाता नहीं, कुछ भी पता नहीं है। तो हम आपको बता दें, जो दाल है, दाल आप आंगनबाड़ी बहनों को अपने पास से कुछ भी नहीं खरीदना, आपको सिर्फ अपने केंद्र पर बैठना है, चुपचाप बैठना है, कहीं नहीं जाना है, कुछ खरीदने के लिए जरूरत आपको नहीं है, ना कहीं दौड़ने की जरूरत है, आपको अपने केंद्र पर रहना है। समूह वाले ही सब कुछ ला करके आपके केंद्र पर देंगे, जो देंगे जितना देंगे उसी अकॉर्डिंग आप अपने कागज बनाना और उसी अकॉर्डिंग आप उसका वितरण करना। नहीं दे रहे हैं, जितना दे रहे हैं उतना ही भरना। ये आप पहले बात गांठ बांध लीजिएगा। दूसरी बात ये कि जो बाईस हजार रुपया भेजा गया है दाल के लिए, जो भी पैसा है कम ज्यादा जो भी हो, अकॉर्ड सभी के खातों में बाईस बाईस हिसाब से ही भेज दिया गया है जो समूह वाले हैं उनमें। तो अब बाईस हजार रुपए में समूह वालों को जो दिए गए हैं इनमें मतभेद बना है। समूह वाले इनको सोचते हैं कि उसमें वो उनका मानदेय का पैसा आया है। अब जरा सोचिए कि सरकार इनको बाईस हजार रुपया मानदेय देगी, जबकि सरकारी आदेश एक से बढ़कर एक निकले, सब कुछ लिखा था। बाईस हजार रुपया दाल के लिए है, उसमें दाल क्रय किए जा किया जाएगा और उसके अलावा जो भी आपके पॉलीथीन बैग टाइप के वो खरीदे जाएंगे। इन चीजों को साइड में रख दिया गया, समूह वाले उसको अपना वेतन और मानदेय मान रहे हैं। अब उसके अलावा आंगनबाड़ी बहनें को पता नहीं है कि हम आगे दाल अपनी जेब से खरीदेंगे क्या, तो ये सब चीजों को लेकर के उनको जानकारी नहीं अपने। और घी और दूध, ये जो चीजें हैं घी और दूध वाली, ये आपको अपने परियोजना कार्यालय ब्लॉक से मालूम होंगी, वहीं पर मिलेगा आपके कार्यालय से। तो वहां पर यह भी बहनों को पता नहीं, और जहां पर भी पता है वहां पर बहनों से पैसे मांगे जा रहे हैं, बोल रहे हैं कि आप पैसा लेकर के आइए तब आपको ये सब मिलेगा। ऐसे ऐसे मामले मेरे पास आए हैं जो आप लोगों को अगले वीडियो में हम लेकर के आएंगे और आपको दिखाएंगे भी बहन क्या कहना चाहती हैं। इसके अलावा देखिए यहां पर प्रकाश कुमार जी हैं बिहार से, उन्होंने एक ये लेटर भेजा हुआ था। लेटर आपको हम बता दें चौदह जनवरी को निकला था बिहार सरकार में, और यहां पर किशोरी बालिकाओं के लिए जो वहां पर एसएजी चलती है योजना, सैक जिसको बोलते हैं, उसके अंतर्गत की संख्यात्मक जो है प्रतिवेदन संबंधी सूचना उपलब्ध कराने के संबंध में लेटर निकला है और यहां पर जानकारियां मांगी जा रही हैं। ये रहा उनका प्रारूप जिस पर जानकारी मांगी जा रही है। क्रम संख्या, जिला का नाम, परियोजना का नाम, वित्तीय वर्ष, सामान्य लाभार्थी की संख्या, पिछड़ा वर्ग लाभार्थी की संख्या, अनुसूचित जाति लाभार्थी की संख्या, अन्य संख्यक वगैरह लिखा है, लाभार्थियों की संख्या, कुल लाभार्थियों की संख्या और अभियुक्ति, ऐसे करके ये कॉलम बना करके भेजे गए।